हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे व्रत के खाने के लिए aalu ki sabji और साथ में kuttu ke paraathe। और ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में और साथ में हरे धनिए की चटनी हो और साथ में दही हो तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है इनका kuttu ke paraathoं का। और ये देखिए कि कितने बढ़िया नरम मुलायम पराठे बनके तैयार हुए हैं। चलिए आइए इसे बनाते हैं। हमने कुकर में थोड़ा सा घी डाल देंगे, देसी घी, और हम व्रत के लिए बना रहे हैं इसलिए हम देसी घी का इस्तेमाल करेंगे। इसमें थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे और जैसे ही अच्छे से भुन जाएँगी तो हम इसमें आधी किलो के करीब उबले हुए आलू इसमें हाथों से मैश करके डाल देंगे। इनको अच्छे से फोड़ के डालेंगे जिससे कि ये अच्छे से मैश हो जाएं। और ये हम रेसे वाली सब्ज़ी बना रहे हैं, इसको हम अच्छे से भून लेंगे थोड़ी देर, दो तीन मिनट के लिए। और फिर इसके, इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी हम अपनी इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। हम इसमें दो गिलास के करीब पानी डालेंगे और ये सब्ज़ी हमारी बनने के लिए तैयार है। अब इसको हम दस मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। इसके लिए इससे पहले हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार, जिससे कि अच्छे से पक जाए सब्ज़ी। और इसको ढक के दस मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। ये हमने ढक दी है प्लेट। अब हम kuttu ki paraathe बनाएंगे। इसके लिए हमने आधी किलो आलू लिए हैं उबले हुए और इनको छील लिया है अच्छे से और मैसर की सहायता से इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे कद्दूकस में भी घिस सकते हैं। बस इसमें गुठलियाँ ना रहें, मोटी-मोटी, बिल्कुल बारीक हो जाए और इस तरह से हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। आलू भी हमारे खूब बढ़िया से मैश हो गए हैं। अब हम इसमें kuttu का आटा मिला देंगे। आधी किलो करे के करीब हमारा kuttu का आटा है और ये हमने मिला दिया है इसमें। आलूओं में थोड़ा सा प्लोथन के लिए बचा लेंगे। अब इसको हम हाथों से मैश करेंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और इसको हाथों से अच्छे से मैश करेंगे आटे को। और जो आलू हैं और ये आटा है kuttu का, इसी को हम अच्छे से मैश करते हुए इसको बना लेंगे। इसमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत ही कम पानी की ज़रूरत पड़ती है। अगर हमें ज़रूरत लगेगी तो हम थोड़ा सा पानी डालेंगे हाथों से लेके और थोड़ा सा पानी डाल डाल के इसको अच्छे से एक इसका स्मूथ डो बना के तैयार कर लेंगे। आटा हमारा बन के तैयार हो गया है और देखिए कितना बढ़िया आटा बन के तैयार हुआ है। इसमें हम प्लोथन भी रख लिया है हमने। अब इसको हम aalu ki sabji को देख लेते हैं। aalu ki sabji हमारे अच्छे से बन गई है। अब इसमें हमने हरा धनिया डाल दिया है। सब्जी बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। बहुत बढ़िया सब्जी बन के तैयार हुई है। चलिए आइए अब बनाते हैं हम kuttu ke paraathe। तो kuttu ke paraathe बनाने के लिए हमने एक लोई लेंगे, इसे चकले पर डाल बेलेंगे, हाथों से फैलाएंगे और उसमें थोड़ा सूखा आटा डालेंगे नीचे चकले पे, जिससे ये चिपके ना। और हाथों से इसको ऐसे ही फैलाते हुए बड़ा कर लेंगे। आप चाहे तो हल्के हल्के हाथों से बेलन से भी बेल सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा।
पर थोड़ा इन्हें इसे हाथों से ही बेलना पड़ता है क्योंकि ये जल्दी से टूट जाती है, इसलिए हम इसको हाथों से बेल के तैयार कर लेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया नरम मुलायम बिल्कुल पतली सी हमने रोटी बना के तैयार कर ली है इसकी। अब इसको हम सेकने के लिए तवे पे डाल दिया है और अब इसको हम घी लगा के दोनों साइडों से सेल ले, सेक लेंगे। और ये अच्छे से फूल भी गई है, देखिए कितनी बढ़िया फूल के तैयार हो गई है। ऐसे ही हमने पराठे बना लेने हैं, बहुत ही सॉफ्ट बने के तैयार होते हैं आलू के पराठे और व्रत में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। ऐसे ही हम सारे पराठे बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हरे धनिए की चटनी साथ में और aalu ki sabji रेसे वाली और साथ में kuttu ke paraathe बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। और साथ में दही हो तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगता है, दही के साथ भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं पराठे और बहुत ही आराम से बन जाते हैं, नरम सॉफ्ट होते हैं और खाने में बड़े ही स्वादिष्ट लगते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.